Hello my dear student, this is Sonu Kumar Pandey. Welcome again to my YouTube channel Maths Magic with Sonu sir. Profit and loss हम लोग पढ़ रहे हैं, उसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन को। चलिए देखिए, इस टाइप में दिया हुआ है क्वेश्चन, ए ने एक वस्तु आठ हज़ार रुपया में खरीदी तथा उसने बीस प्रतिशत के लाभ पर बी को बेच दिया तथा बी ने सी को दस प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया, तो सी ने कितने रुपये का भुगतान किया, या यहाँ कह सकता था अंतिम विक्रय मूल्य बताएं। यहाँ देखिए, ए ने एक वस्तु पाँच हज़ार रुपये में खरीदी तथा उसने बी को तीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया, फिर बी ने सी को दस प्रतिशत के हानि पर बेच दिया, तो अंतिम विक्रय मूल्य बताएं या सी ने कितने रुपये भुगतान किया बताएं। बीच में ए बी सी है ना, तो ऐसे करके ए बी सी डी पर भी क्वेश्चन हम लोगों को दे सकता है, लाभ देगा हानि देगा, उस सीक्वेंस को हम लोगों को फॉलो करना होगा। तो how to solve the question we have to understand here. तो चलिए देखते हैं क्या करेंगे, क्वेश्चन जुबानी बन जाएगा। कैसे बनेगा, प्रारंभिक दिया हुआ है, फिर ए ने बी को, बी ने सी को बेचा है, तो देखिए जुबानी कैसे बनेगा। आठ हज़ार रुपये क्रय मूल्य है, बीस परसेंट लाभ पर बेचा, आठ हज़ार का बीस परसेंट सोलह सौ हो गया, यानी छियानवे सौ में बेचा। लाभ होगा तो जोड़ लेंगे, हानि होगा तो निकाल के घटा लेंगे। यानी आठ हज़ार का वस्तु इसके लिए था, इसके लिए कितने का हो गया, छियानवे सौ का हो गया। अब कह रहे हैं दस प्रतिशत के लाभ पर फिर सी को बेच दिया, किसने भाई, तो बी ने सी को बेचा दस परसेंट लाभ पर, किसका दस परसेंट, छियानवे सौ का दस परसेंट नौ सौ साठ होगा, यानी छियानवे सौ में नौ सौ साठ जोड़ेंगे आप, यानी चार सौ जोड़ेंगे तो दस हज़ार हो जाएगा, और फिर आपका बच गया पाँच सौ साठ, यानी दस हज़ार पाँच सौ साठ आंसर हो जाएगा। इसको अगर आपको थोड़ा दिक्कत हो रहा है तो डायरेक्ट लिख कर भी बना सकते हैं। लिखने का तरीका होगा, प्रारंभिक जो मूल्य होगा लिख लेंगे, कह रहा है कि बीस परसेंट लाभ पर तो एक सौ बीस बटा सौ लिख लीजिएगा, फिर आगे कह रहा है दस परसेंट लाभ पर तो एक सौ दस बटा सौ लिख लीजिएगा। अगर हानि पर कहता तो घटाकर आप अरेंज कर लेते, उसके बाद आप इसको सॉल्व करिएगा तो राइट आंसर वही आएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं फटाक से। देखिए दिया हुआ है हम लोगों को, ए ने एक वस्तु पाँच हज़ार रुपये में खरीदी, ए ने बी को तीस प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया और तथा बी ने सी को दस प्रतिशत के हानि पर बेच दिया। देखिए जुबानी कैसे बनाएंगे, पाँच हज़ार रुपये का वस्तु है, ए ने बी को तीस परसेंट लाभ पर बेचा, पाँच हज़ार का दस परसेंट पाँच सौ हुआ तो तीस परसेंट पंद्रह सौ हो गया, यानी ये पाँच हज़ार है तो बी के लिए ये कितना हो गया, पैंसठ सौ। अब कह रहे हैं बी ने सी को टेन परसेंट क्या हुआ, हानि पर बेचा है, हानि मतलब उतना निकाल के घटाएंगे, लाभ मतलब उतना निकाल के जोड़ेंगे, तो पैंसठ सौ का दस परसेंट क्या हो गया, छः सौ पचास। तो पैंसठ सौ में से छः सौ पचास घटाना है तो पाँच सौ घटा दिए तो छः हज़ार हो गया, फिर डेढ़ सौ घटा लेना है तो आपका हो जाएगा अंठावन पचास। देख सकते हैं, तो इस तरीके से हम लोग राइट आंसर कर लिए। अब देखिए इसको लिखित रूप में बनाना होता तो पाँच हज़ार कर देते, कह रहा है तीस परसेंट लाभ तो एक सौ तीस बटा सौ, कह रहा था दस परसेंट हानि यानी नब्बे बटा सौ, क्योंकि कोई भी चीज़ हर हालात में अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। We have to rearrange just like that, thereafter we have to solve the question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
जो है कह रहा है ए एक वस्तु बी को 20 प्रतिशत के लाभ पर बेचता है तथा बी उसे सी को 25 प्रतिशत के लाभ पर बेच देता है। यदि सी उस वस्तु को बारह सौ रुपया दे तो आरंभिक मूल्य बताएं। यानी देखिए अब की बार क्वेश्चन क्या है, पहले वाले में प्रारंभिक मूल्य दे रहा था, यानी ए का दे रहा था खरीद और अंतिम पूछ रहा था। अब की बार अंतिम दे रहा है और ए का पूछेगा या बीच वाले किसी का भी पूछ सकता है। कैसे सॉल्व करेंगे देखें, ये भी क्वेश्चन थोड़ा पढ़ लिया जाए। ए ने एक वस्तु खरीदी और बी को पच्चीस प्रतिशत के लाभ पर बेच दी, फिर बी ने उसे दस प्रतिशत की हानि पर बेच दिया। इसके लिए सी ने छः सौ पचहत्तर रुपये का भुगतान किया, तो ए ने कितने में खरीदा था? आरंभिक पूछे या जिसका नाम लिखा हो प्रारंभ में उसका नाम देकर पूछे, क्वेश्चन एक ही टाइप से बनेगा। तो देखिए अब की बार कंसेप्ट जो हो जाएगा वो विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य हो जाएगा, क्योंकि अंतिम विक्रय मूल्य आपको यहाँ पर दिया हुआ है बारह सौ, अंतिम विक्रय मूल्य बारह सौ दिया हुआ है। अब ये चला है जो व्यापार हुआ है ए बी और सी के बीच हुआ है, तो हम लोगों को ए से चलते हुए सी तक प्रतिशत में कैलकुलेशन कर लेना होगा, यानी प्रतिशत में हम लोगों को विक्रय मूल्य निकाल लेना होगा। कोई भी चीज़ हर हालात में अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, तो हम लोग मान लेंगे कि जो प्रारंभ में खरीदा है वो हंड्रेड परसेंट में खरीदा है। कह रहा है कि बीस परसेंट लाभ पर दूसरे को बेचा, तो सौ का बीस परसेंट बीस हुआ, यानी एक सौ बीस में बेचा। फिर देखिए बी ने सी को पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचा, तो लाभ पर बेचेगा तो जोड़ेंगे तो एक सौ बीस का दस परसेंट बारह होता है, तो बीस परसेंट हो गया आपका चौबीस और पाँच परसेंट छः हुआ, यानी एक सौ बीस का पच्चीस परसेंट आपका तीस हो गया, या पच्चीस परसेंट का अर्थ वन बाई फोर होता है तो भी देख सकते हैं आपका तीस ही आएगा, यानी एक सौ बीस में तीस जोड़ा तो डेढ़ सौ परसेंट हो गया, यानी आप कितना में बेचे हैं, डेढ़ सौ परसेंट में बेचे हैं। क्वेश्चन कह रहा है बारह सौ में बेचे हैं, तो विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य हो गया, यहाँ से एक परसेंट निकल जाएगा, गुना सौ करेंगे तो आपका प्रारंभिक वैल्यू मिल जाएगा। तो देख सकते हैं एक जीरो से एक जीरो कटा, पंद्रह आठ बीस सौ, आठ गुने सौ आठ सौ, यानी ए ने कितने में खरीदा था इस वस्तु को, आठ सौ में खरीदा था। अगर आपको डायरेक्ट लिखने में दिक्कत हो तो देखिए क्या कर लीजिए, पहले वाले का एक्स मान लीजिए और बीस परसेंट लाभ पर बेचा है तो एक सौ बीस बटा सौ लिख दीजिए, पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचा है तो एक सौ पच्चीस बटा सौ लिख दीजिए, और यहाँ अंतिम विक्रय मूल्य जो भी हो उसको लिख कर आप सॉल्व कर लीजिएगा, क्वेश्चन बन जाएगा। यहाँ पर एक्स के जगह पर मैंने सौ मान के बना लिया है, सौ मान के भी यहाँ बना सकते हैं, यानी कोई रफ में क्या कर सकता है कि पहले ये लिख कर परसेंट में कैलकुलेशन कर ले और कहे कि इतना परसेंट बराबर बारह सौ जो कि मैंने जुबानी निकाला है, तो फिर एक percent thereafter whatever the value we have to calculate we have to multiply with that, तो हम लोग कर सकते हैं। एक परसेंट निकलेगा उसके बाद जिससे गुना करना है कर सकते हैं। तो ये दोनों तरीका हुआ, जुबानी भी बना सकते हैं। अब यहाँ पर ध्यान बस इतना ही रखना है कि लाभ हो तो जोड़ के लिखते जाएंगे, हानि होगा तो घटा के लिखते जाएंगे। बीच में दो व्यक्ति हैं तो दो बार तीन चार व्यक्ति हैं तो सबका आपको हिसाब किताब करना होगा और अंतिम विक्रय मूल्य बराबर अंतिम विक्रय मूल्य हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी जो चौथा क्वेश्चन है हम लोगों का।
कह रहा है ए ने एक वस्तु खरीदी, बी को 25 परसेंट लाभ पर बेच दिया, फिर बी ने उसे 10 परसेंट के हानि पर सी को बेच दिया। ए है, बी है, फिर सी है। अंतिम कह रहा है कि छः सौ पचहत्तर रुपये का भुगतान कर रहा है, तो प्रारंभिक का बताना है। जुबानी बनाइए, कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट, सब एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है। हंड्रेड परसेंट पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचा तो एक सौ पच्चीस हो गया, तो एक सौ पच्चीस हो गया। आगे कह रहा है कि दस परसेंट के हानि पर बेच दिया, तो एक सौ पच्चीस का दस परसेंट साढ़े बारह हुआ। एक सौ पच्चीस में से साढ़े बारह घटाना पड़ेगा क्योंकि हानि हुआ है, तो एक सौ पच्चीस में से साढ़े बारह घटाइएगा तो एक सौ बारह दशमलव पाँच हो जाएगा। यानी आप कह देंगे यहाँ वहीं टोटल विक्रय मूल्य बराबर टोटल विक्रय मूल्य, यानी एक दशमलव एक सौ बारह दशमलव पाँच बराबर छः सौ पचहत्तर, तो यहाँ से हो जाएगा छः सौ पचहत्तर बट्टा एक सौ बारह दशमलव पाँच। दशमलव पाँच के लिए यहाँ दस ले लेते हैं, चूँकि प्रारंभिक का पूछा है तो सौ से गुना करना पड़ेगा, डायरेक्ट कैलकुलेशन कर सकते हैं। देखिए पच्चीस दूनी पचास, अब यहाँ एक सौ पचहत्तर बचा तो पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, यहाँ पच्चीस चौका सौ, एक सौ पच्चीस बचा, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस। अब देखिए यहाँ नौ पचे पैंतालीस, नौ तिरी सत्ताईस, ये पाँच दूनी दस, अब हो सकता है सौ दूनी दो सौ, दो सौ गुने तीन करेंगे आपका आंसर क्या आ जाएगा छः सौ। यानी प्रारंभिक मूल्य यहाँ पर पूछा है तो कितना रुपया हो जाएगा, छः सौ हो जाएगा। अदरवाइज इसको आप ऐसे भी बना सकते थे सेकेंड मेथड से, यानी आप मान लेते कि ए ने एक्स में खरीदा है, ए ने बी को बेचा है आपको कितना पच्चीस परसेंट लाभ पर तो एक सौ पच्चीस बटा सौ, फिर बी ने सी को बेचा है दस परसेंट हानि पर तो नब्बे बटा सौ, फिर इसके बराबर हो गया। बीच में अगर दो तीन भी खरीदार और बेचने वाले आते तो ऐसे ही नफ़ा हो जो भी लाभ हानि होता है उसके अनुसार हम लोग यहाँ लिख सकते हैं और वहाँ तक सॉल्व कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर एक्स के जगह पर आप ऐसे भी कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट मान लीजिए, एक सौ पच्चीस बटा सौ लिख लीजिए अगर जुबानी अभी कैलकुलेशन नहीं आता है तो, नहीं तो हर हालात में हम लोगों को क्या करना है, अंक कलेक्ट करना है कि हमारा स्कोर बेहतर हो। तो मैं आपको सिखा ही रहा हूँ, धीरे धीरे आप भी एक्सपर्ट हो जाएंगे तो आपसे भी बनेगा। Because I can do that means you can also do, because I have learn, मैंने सीखा तो मैंने सीखा तो आज मैं कर पा रहा हूँ। तो आप अभी प्रारंभिक तौर पे सीख रहे हैं, that means कि आप भी जब सीख जाएंगे तो you can also do. जैसे सचिन तेंदुलकर को खेलते देखकर विराट कोहली ने खेलना प्रारंभ किया और देखिए आज कितना बेहतर खेल रहे हैं। तो ये माना जाता है कि आप अगर कुछ अच्छी चीज़ें देखते समझते हैं तो कुछ समय के बाद आप भी उस तरीके से बेहतर कर सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए तीसरे टाइप का क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखते हैं, ये भी क्वेश्चन बड़े अच्छे ढंग से बन जाएगा। क्वेश्चन पहले समझिए, यानी कभी भी क्वेश्चन को प्रॉपरली रीड किया जाता है, समझा जाता है कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, उसके बाद हम लोग उसको सॉल्व करते हैं। एक वस्तु को पाँच प्रतिशत लाभ पर बेचने पर श्रीमान एक्स को पाँच प्रतिशत की हानि पर बेचने के तुलना में डेढ़ सौ रुपये अधिक मिल जाते तो एक्स ने वस्तु कितने में खरीदी थी। यह क्वेश्चन देगा इसी टाइप का, डिजिट बदलेगा लेकिन टाइप यही फॉलो करेगा। बहुत बार एग्जाम में पूछा है, इसलिए आप इस पर फोकस करें। एक खिलौने को सोलह प्रतिशत लाभ पर बेचा गया, दस रुपया ज़्यादा पर बेचा जाता तो लाभ बीस परसेंट हो जाता, तदनुसार लागत मूल्य बताएं। तो देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से ये क्वेश्चन बन जाएगा। क्वेश्चन में क्या होता है कि प्रतिशत में वैल्यू दिया हुआ है और एक वैल्यू आपका ऐसे दिया हुआ है, तो याद रखिएगा same sign subtraction anti sign addition is equal to the given amount. इस टाइप के क्वेश्चन में हम लोग क्या कंसेप्ट लगाएंगे, और यही नहीं लगाएंगे, बहुत से मैथ्स और रीजनिंग के चैप्टर में ये कंसेप्ट बहुत अच्छे ढंग से काम करता है। Same sign subtraction anti sign addition is equal to the given amount, that means same का मतलब हुआ लाभ परसेंट लाभ परसेंट, एंटी का अर्थ हुआ एक जगह लाभ हो रहा है और एक जगह हानि परसेंट हो रहा है, equal to the given amount या जो राशि उसमें दे रहा है उसके बराबर करेंगे, एक परसेंट निकल जाएगा, फिर आपका हंड्रेड परसेंट निकल जाएगा, तो लागत आ जाएगा। जैसे यहाँ देखें कह रहे पाँच प्रतिशत लाभ पर बेचा, अगर पाँच प्रतिशत हानि पर बेचता है एंटी साइन हुआ, और मैंने बोला है सेम सब्ट्रैक्शन एंटी एडिशन, यानी ये पाँच प्रतिशत लाभ पाँच प्रतिशत हानि, एंटी होने की वजह से पाँच पाँच कितना हो जाए जुट जाएगा, यानी ये हो गया ten percent is equal to the given amount. Amount कितना दिया है डेढ़ सौ, यानी टेन परसेंट बराबर डेढ़ सौ, तो एक परसेंट बराबर डेढ़ सौ बटा टेन इंटू हंड्रेड, यानी आपका मूल्य मिल गया पंद्रह गुने सौ, यानी पंद्रह सौ रुपये का ये वस्तु आपका है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। सोलह प्रतिशत लाभ पर बेचा गया, यदि दस रुपया ज़्यादा में बेचा जाता तो बीस परसेंट का लाभ हो जाता। देखिए यहाँ पर सेम साइन है और सेम साइन सब्ट्रैक्शन, तो बीस परसेंट सोलह परसेंट का डिफरेंस कितना होगा फोर परसेंट, और यहाँ पर दिया हुआ है दस रुपये ज़्यादा मिलते यानी गिवन अमाउंट, यानी ten by four multiplied by hundred, तो ये पच्चीस बार में कट जाएगा, पच्चीस दहा ढाई सौ, यानी यहाँ पर आप फोकस करके बना सकते हैं same sign subtraction anti sign addition is equal to the given amount one percent there after hundred percent. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, अच्छा टाइप है। चलिए नेक्स्ट टाइप को देखते हैं। चलिए देखिए अगला टाइप कह रहा है एक व्यक्ति दो वस्तुओं में से प्रत्येक को अड़तालीस सौ रुपये में बेचता है, एक पर उसे बीस प्रतिशत का लाभ होता है तथा दूसरे पर उसे बीस प्रतिशत की हानि होती है। तो इसमें देखिए क्या पूछ सकता है आपसे, अधिकांश बार पूछता है लाभ या हानि प्रतिशत में बताएं, यानी वहाँ पर वैल्यू आपको नहीं निकालना होता है, लाभ हानि प्रतिशत में बताएं तो वहाँ वैल्यू निकालने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। लेकिन यहाँ मैं ये चर्चा कर दिया हूँ कि अगर लाभ हानि रुपया में पूछे तो क्या करेंगे, या आपसे क्रय मूल्य पूछे तो क्या करेंगे। मैक्सिमम टाइम्स जो क्वेश्चन पूछा है दो ही पूछा है बात कि लाभ हानि प्रतिशत में बताएं, या आपसे पूछता है कि लाभ हानि रुपये में बताएं। तो देखिए अगर कहे यहाँ पर कि लाभ हानि प्रतिशत में बताएं तो हमेशा एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी कोई वस्तु बेचेंगे आप यहाँ पर कह रहे कि व्यक्ति दो वस्तुओं में से प्रत्येक को अड़तालीस सौ रुपया में बेचा है, एक पर लाभ एक पर हानि है, लाभ हानि परसेंट में आंसर करना हो तो वैल्यू निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर परसेंट दे के परसेंट में आंसर करना हो तो वैल्यू को आप छोड़ देंगे, डायरेक्ट बना जाएंगे। कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट, बीस परसेंट लाभ हुआ तो एक सौ बीस, अब एक सौ बीस का बीस परसेंट घाटा हो गया तो एक सौ बीस का दस परसेंट बारह, बीस परसेंट चौबीस, एक सौ बीस में से चौबीस गया छियानवे परसेंट। कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। तो आप तो कह रहे हैं छियानवे परसेंट में बेचे हैं, और चीज़ था सौ परसेंट का, यानी कितने का नुकसान हो गया, तो चार परसेंट का नुकसान हो गया। क्वेश्चन आपका बन गया। मान लीजिए दूसरा क्वेश्चन कह रहा है एक व्यक्ति दो वस्तुओं में से प्रत्येक को एक सौ अंठानवे रुपया में बेचता है, एक पर दस प्रतिशत का लाभ हो रहा है तो दूसरे पर दस प्रतिशत की हानि हो रही है, तो लाभ हानि परसेंट में बताएं। कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट, दस लाभ तो एक सौ दस, अब एक सौ दस का दस परसेंट ग्यारह, हानि हुआ है तो घटाएंगे तो एक सौ दस में से ग्यारह घटाइएगा निन्यानवे हुआ, सौ से कितना कम है एक परसेंट, यानी एक परसेंट की हानि हो गई। इस तरीके से लाभ हानि परसेंट पूछे इस टाइप के क्वेश्चन में तो आसानी से हम लोग बना सकते हैं। अब विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य करके हम क्रय मूल्य भी निकाल सकते हैं या लाभ हानि रुपये में निकाल सकते हैं, तो उसको भी देख लिया जाए कैसे। कह रहे हैं प्रत्येक को अड़तालीस सौ रुपया में बेचा, तो आप बताइए प्रत्येक को अड़तालीस सौ रुपया में बेचा है तो प्रत्येक को अड़तालीस सौ रुपया में बेचने का अर्थ हुआ एक अड़तालीस सौ और दूसरा भी क्या हो गया अड़तालीस सौ, तो ये क्या हो जाएगा छियानवे सौ हुआ। अब प्रतिशत में आप बेच लीजिए, तो प्रतिशत में कैसे बेच लेंगे आप, एक बार कह रहा है बीस परसेंट लाभ और एक बार कह रहा है बीस परसेंट हानि, तो सौ से सौ कटा, जीरो से जीरो कटा, बारह आठ है छियानवे परसेंट। इसको क्वेश्चन कह रहा था विक्रय मूल्य है, क्योंकि दो वस्तुओं में से प्रत्येक को अड़तालीस सौ में, यानी एक वस्तु अड़तालीस सौ, दूसरा वस्तु भी अड़तालीस सौ, तो टोटल विक्रय मूल्य छियानवे सौ हुआ ना। अब क्या कहेंगे, ये परसेंट में विक्रय मूल्य है, यहाँ पर वैल्यू में विक्रय मूल्य है, यानी कहेंगे छियानवे परसेंट बराबर छियानवे सौ। तो यहाँ से देखिए छियानवे सौ बटा छियानवे गुने सौ करेंगे तो आपको क्रय मूल्य मिल जाएगा, यानी क्रय मूल्य जो हो जाएगा दस हज़ार हो जाएगा, यानी चार सौ रुपये का नुकसान हुआ है। एक बात और ध्यान दीजिए, यहाँ क्रय मूल्य निकाल कर आप घटाकर बोले हैं कि इतने रुपये का हानि है, एक डायरेक्ट भी चीज़ कर सकते हैं आप कि जैसे यहाँ पर सौ से गुना किए थे ना, तो यहाँ जो भाग देते हैं जैसे छियानवे परसेंट बराबर छियानवे सौ, तो छियानवे सौ बटा छियानवे ये जब भाग देते हैं तो एक परसेंट का वैल्यू होता है। अब उसमें सौ परसेंट से गुना करेंगे तो क्रय मूल्य मिलेगा। अगर आपको डायरेक्ट लाभ या हानि चाहिए तो लाभ या हानि अगर प्रतिशत में पता है तो डायरेक्ट उतना से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आंसर वहीं आ जाएगा। यानी चार परसेंट का नुकसान हो रहा था, तो अगर यहाँ पर डायरेक्ट चार से गुना करते तो अब देखिए छियानवे में सौ से गुना करेंगे छियानवे सौ, सौ गुने चार, चार सौ रुपया आया। यानी आप इसको किसी भी तरीके से बना सकते हैं, जो आपको बेहतर लगे उस रास्ते को आप फॉलो करें। चलिए दूसरा क्वेश्चन अगर है तो यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर निन्यानवे करके देख लीजिए, ताकि थोड़ा सा काटने में सुविधा होगी, कंसेप्ट आप सीख जाएंगे। एक व्यक्ति दो वस्तुओं में से प्रत्येक को निन्यानवे रुपया में बेचता है, तो एक को निन्यानवे तो दूसरे को भी क्या होगा, निन्यानवे ही, तो निन्यानवे निन्यानवे कितना हो गया, एक सौ अंठानवे रुपये। ये क्या है, विक्रय मूल्य है। और कंसेप्ट यहाँ लगेगा विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य, परसेंट में विक्रय मूल्य निकाल लेंगे, वैल्यू विक्रय मूल्य दिया हुआ है, इक्वेट कर देना है। आप कर एक सौ अंठानवे में बेचा, क्वेश्चन कर रहा है दस परसेंट लाभ दस परसेंट हानि, वैसे तो जुबानी में सिखा चुका हूँ कैलकुलेशन करना। ये देखिए हानि तो नब्बे बटा सौ, लाभ तो एक सौ दस बटा सौ, कैसे भी काटिएगा ग्यारह नवा निन्यानवे परसेंट, ये विक्रय मूल्य हुआ। वहाँ कह रहा है एक सौ अंठानवे विक्रय मूल्य है, दोनों बात को इक्वेट करें, यानी निन्यानवे परसेंट बराबर एक सौ अंठानवे, तो एक परसेंट बराबर एक सौ अंठानवे बटा निन्यानवे, रुक जाएंगे। अगर लाभ हानि डायरेक्ट परसेंट में निकालना हो रुपया में तो आप डायरेक्ट क्या कर देंगे, परसेंट वाला तो यहाँ निकल चुका है कि निन्यानवे परसेंट में अगर बेच रहा है तो एक परसेंट हानि, तो परसेंट वाला काम तो इधर ही समाप्त हो गया, वैल्यू की कोई चर्चा करने की जरूरत नहीं थी। लेकिन मैं आपको बतला रहा हूँ कि रुपया में लाभ हानि निकालना हो या आपको क्रय मूल्य निकालना हो, तो देखिए एक से गुना कर देंगे ना, एक परसेंट हानि हो रहा था तो डायरेक्ट आपको हानि मिल जाएगा, क्योंकि सौ से कम में बेच रहे हैं तो हानि होगा। लेकिन अगर आपको क्रय मूल्य चाहिए तो यहाँ किससे गुना करना होगा, सौ से, तो निन्यानवे दूनी एक सौ अंठानवे, सौ दूनी दो सौ। अब बताइए दो सौ का में आपने खरीदा था, एक सौ अंठानवे में बेचा तो दो रुपये का नुकसान हुआ। डायरेक्ट भी हानि निकालते तो देख लीजिए यहाँ डायरेक्ट किससे गुना करते हैं, यहाँ एक परसेंट से गुना करते हैं क्योंकि एक परसेंट की हानि हो रही थी। कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट और आप बेचे निन्यानवे परसेंट में है तो निन्यानवे दूनी एक सौ अंठानवे, दो एकम दो, यानी ये डायरेक्ट हानि निकल जाएगा। यानी इस टाइप के क्वेश्चन में जब एक परसेंट का वैल्यू आप ऐसे निकालते हैं उसके बाद हमेशा फोकस करिएगा डिमांड क्या है, और डिमांड वाले राशि से डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए और आंसर क्लिक कर लीजिए। अगले वीडियोज़ के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर वीडियोज़ अच्छा आपको लग रहा हो तो अधिक से अधिक लोगों के बीच पहुँचाएँ ताकि हम अच्छा से मेहनत कर आप लोगों को सफल बनाने में सहूलियत दे सकें।